प्रेम यानि सने, लगाप, चाहत अनेक नाम है इस भावना के हम सब किसी ना किसी से प्रेम करते हैं माता-पिता से, प्रेसी से, या पत्नी से, संतानों से, परिवार या मित्रों से माता-पिता से हमें सुरक्षा प्राप्त होती है पत्नी या प्रेसी से आधार प्राप्त होता है संतानों से अभिमान और परिवार तथा मित्रों से संतोष मिलता है अर्थात जीवन में सारे सुखों का अनुभव हमें प्रेम से ही प्राप्त होता है और फिर भी वही प्रेम का संबंध सदा दुख का कारण बन जाता है ऐसा क्यों होता है? प्रेम का स्वाद भी कभी मीठा तो कभी कड़वा क्यों लगता है? क्या हम वास्तव में प्रेम को समझ ही नहीं पाते? इसे समझने के लिए हमें स्मरण करना होगा प्रेम या चाहत के अनुभव का क्या विचार चलते हैं हमारे मन में जब हम किसी से प्रेम करते हैं जब गहरे प्रेम का अनुभव होता है तो हम सोचते हैं कि उस व्यक्ति को हम सारा सुख दे दें सब कुछ दें जो हमारे पास है बदले में हमें किसी वस्तु की एक्छा नहीं होती क्या ये सत्य नहीं? जब हम किसी को चाहते हैं तब हम उससे कुछ नहीं चाहते प्रेम वास्तव में उस संबंध को कहा जाता है जिस संबंध से हमें कोई आशा, कोई चाह, कोई मांगना जैसे ही कोई मांग मन में प्रवेश करती है वैसे ही प्रेम व्रिदे से विलुप्त हो जाता है चला जाता है जैसे रोग के कारण जीब मैली हो जाती है और मीठा फल कड़वा लगता है आशा, एक्छा, चाह या मांग इन सब के कारण मन को मैला कर देते हैं और मीठा प्रतीत होने वाला प्रेम भी कड़वा बन जाता है अर्थात प्रेम उस संबंध का नाम है जिसमें कोई मांग नहीं प्रेम की बात करते ही साथ ही साथ विचार आता है घ्रिना का घ्रिना का अनुभव किस ने नहीं किया किसी व्यक्ति का नाम सुनते ही मन में कड़वा हट आ जाए हमारे अंतर में इक्छा जागे कि उस व्यक्ति का सर्वनाश हो वही तो घ्रिना है है ना उसी वेक्ति ने हमारे प्रेम को ठुकराया, हमारी कोई संपत्ती चुराई, अथ्वा कारोबार में हमें धोका दिया ऐसे कई कारण भी हम सोच लेते हैं लेकिन क्या वास्तव में किसी के कारे का हमारी घ्रिणा से कोई संबंध है? विचार कीजे एक धर्म के मानने वालों को दूसरे धर्म के मानने वालों के प्रती घ्रिणा होती है वहाँ तो किसी ने दूसरे को सीधा नुकसान नहीं पहुँचाया? हमारे मन में किसी के लिए घ्रिणा क्यों जन्म लेती है? क्या इसका संबंद किसी के कारे से है या सिर्फ हमारे मन से है विश्व के सारे धर्म तो प्रेम और शांती का संदेश देते हैं है न वास्तव में जब कोई प्रेम संबंध तोड़ता है तो हमें डर लगता है कि हम जी नहीं पाएंगे कोई कारोबार में धोका देता है तब हमें डर लगता है कि हम गरीब हो जाएंगे किसी दूसरे धर्म के मानने वाले को जब मिलते हैं तो हमें भय लगता है कि हमारी शद्धा डगमगा न जाए अर्थात हमारी घृणा का संबंध किसी की माननता अत्वा कारे से नहीं जुडा है वो केवल हमारे हिरदे के भय अत्वा डर से जुडा है जिसके हिरदे से डर चला जाता है जो पूरी तरह निर्भय हो जाता है वो किसी से भी घृणा कर ही नहीं सकता और डर के पार जाना अनिवार रहे है क्योंकि डर वो दीमक है जो मनुष्य की आत्मा को खा जाता है इस सब पर आप चिंतन, मनन, विचार अवश्य कीजेगा अवश्य की आत्मा को खा है